नमस्त दोस्तों यह जो हमारी है जिससे पूरा विश्वर जूच रहा है और हर तरीके से इसलिए किसी ना किसी को हर तरीके से प्रभावित किया है लेकिन मैं आपसे कहना चाहूंगी शेयर करना चाहूंगी कि मैं देख रही हूं कि बहुत सारे लोग बहुत जादा हताश हो नेगेटिव फील कर रहे हैं, दीमोटिवेटिड फील कर रहे हैं, दोस्तों मैं कहना चाहूं कि कि सेल्फ पिटी के लिए यह वक्त नहीं है क्योंकि जिन लोगों पर सच में आपता आई है वो बैटल फिल्ड में वो इससे जूच रहे हैं, उनके पास हताश होने का वक्त नहीं है लेकिन जो लोग ओवर्थिंग करें, तो लेट में टेल यू, हर जेनरेशन कहीं न कहीं चाहें आप क्यों समझते हैं क्या बहुत जादा स्पेशल है अब आधुनिक्ता इकती बढ़ गई है जनसंख्या इतनी जादा हो गई है कि जिस तरह से ट्रावल हो रहा है तो पूरा विश्व एकदम से इसके चपेटे में आ गया है और हमारे भारत की जनसंख्या वो तो दुनिया में सबसे जादा जनसंख्या है भारत की तो हम जिस आधुनिक्ता का मज़ा उठाना चाहते हैं उसके ड्रॉबैक्स भी तो होगे ही होगे लेकिन इस प्रॉब्लम में एक खुद बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाना कहां की समझदारी है हमें अगर हम सल्यूशन नहीं बन सकते तो प्रॉब्लम भी नहीं बनना चाहिए दोस्तों हमें जितना हो सके लोगों की मदद करने चाहिए पर सबसे बड़ी बात यह है कि हमें अपनी मदद करनी चाहिए जिसमें के नमबर वन आप इस वाद का ध्यान रखिए कि आप संक्रमित ना हो प्लीज खुद नमबर टू पिछले सादक देखिए हम लोग कितने हताशते क्या होगा इस वैक्सिन का कुछ होगा भी क्या नहीं लेकिन आप हमारे पास एक वैक्सिन है उसके दवाई है जिन हमारी के मैं और recovery rate is 100% तो दोस्तों आप मुझे बात बताईए कि जब हम लोग इस situation में हैं तो वैक्सिन के खिलाफ गलत अववाएं उडाना मेरे घर के कितने स्टाफ है वो नहीं जाना चाहते थे वैक्सिन नहीं लेना चाहते थे लेकिन मैंने सब को रिजिस्टर कराया उनको मनाया उ यत्तिगत तौर पे सब इससे अपनी अपनी लडाई समझ के और प्लीज हताश मत होई जहें